ओके जी, अब हम देखते हैं causes of water logging. Over irrigation, obviously irrigation ज़रूरत से ज़्यादा होगी तो वाटर सैचुरेट कर जाएगा सॉइल के अंदर। Canal irrigation in areas adjoining agriculture lands where sub soil water table steadily rises. जो कैनल सिस्टम है वो सही नहीं होगा तो भी क्या होगा, वाटर टेबल राइज कर जाएगा तो water logging हो जाएगी। इनएडिक्वेट ड्रेनेज, इनएडिक्वेट ड्रेनेज के पानी आप दे तो रहे हैं लेकिन आपको वहाँ से उसे रिमूव नहीं सही तरह से करा रहे। सरफेस फ्लडिंग, सरफेस फ्लडिंग बहुत ज़्यादा पानी छोड़ रहे हैं आप, ठीक है, एक लैंड के ऊपर। Presence of high water table, कि वाटर टेबल आपका बहुत ज़्यादा क्या हो गया, हाई हो गया। Sea water comes to particularly area during high tidal surges, कि हाई टाइडल सर्जेस जब बहुत जो वेव्स हैं, जो लहरें होती हैं समंदर की, वो हाई हो जाती हैं तो बहुत दूर दूर तक आ जाती हैं। और बहुत दूर दूर तक आके वहाँ पे पानी खड़ा रह जाता है, वापस नहीं जाता, इसकी वजह से वो एरिया क्या हो जाता है, वाटर लॉक्ड हो जाता है। Water logging condition, water logging conditions are also caused in depression along roads, canals and railway sides during rainy season. Water logging कैसे हो सकती है? अगर आपकी रोड्स अच्छी बनी हुई नहीं है, रेलवेज अच्छे नहीं बने हुए, तो जो उनकी साइड्स होती हैं, लॉन्ग रोड साइड्स जो होती हैं, उनमें भी बारिश के दौरान पानी क्या हो जाता है, जमा हो जाता है और उन एरियाज़ को वाटर लॉक कर देता है। प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम नहीं है ना, प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम हो तो पानी ठीक है आया बाहर खड़ा हुआ निकल गया। आप देखिए हमारे नारोवाल के अंदर जो बाज़ार है वो कितना ख़राब होता है बारिश में, क्योंकि हमारा सीवेज सिस्टम ठीक नहीं है। ये छोटा सिटी है और आप इसे भी बड़े सिटीज़ में चले जाएँ, आप कराची की तरफ मूव कर जाएँ और आप देखें कि वहाँ तो लोगों को इतना पानी जमा हो जाता है कि कश्तियाँ लेके घूमना पड़ता है, क्योंकि हमारा जो ड्रेनेज सिस्टम है वो ठीक नहीं होता। तो अगर बारिश होती है और हमारे पास ड्रेनेज सिस्टम सही नहीं होता तो भी क्या हो जाता है, water logging हो जाती है। During monsoon and soon after some areas remain totally submerged by the discharge of rivers and accumulation of runoff from the surrounding catchments. एक तो बारिश हो गई, ठीक है, उसका पानी खड़ा हो गया। दूसरा कि जो ज़ाहिर बात है बारिश होगी तो जो आसपास के नदी नाले होंगे वो भी हाई हो जाएंगे, उनका पानी भी जो लोअर एरियाज उनकी तरफ मूव कर जाता है, रन ऑफ जो वाटर होता है, इसकी वजह से क्या हो जाती है, water logging हो जाती है। Reasons of water logging in Pakistan, सबसे पहले क्या है, रेनफॉल। आफ्टर हैवी रेनफॉल, जो कि अब हो तो नहीं लेकिन आजकल तो खैर बहुत है, लेकिन जब ज़रूरत होती है हमें समर्स में तो तब तो मानसून बहुत कम होता है। After heavy rainfall when water collects in the soil for the prolonged time without infiltration. Infiltration नहीं हो रही, ठीक है, पानी लीच डाउन नहीं कर रहा, ऊपर ही खड़ा रह रहा है, नीचे नहीं मूव कर रहा, तो क्या हो जाएगा, water logging हो जाएगी।
पुअर वाटर मैनेजमेंट सबसे मेजर मसला यही है कि हमारे पास मैनेजमेंट बहुत वीक है। बेशक वो वाटर मैनेजमेंट हो या कोई भी मैनेजमेंट हो weak management we have in our country. Poor water management, the excessive surface and subsurface drainage of water due to illiteracy of farmers and seepage from the rivers and non-cemented canals. मैंने आपको बताया कि बहुत सारी कैनाल जो है वो क्या हैं, सीमेंटेड हैं। तो नॉन सीमेंटेड कैनाल्स हैं तो ऑब्वियसली क्या होगा, प्रॉपर सिस्टम नहीं होगा। फार्मर्स को भी इलिटरेसी ऑफ फार्मर्स है, ऑब्वियसली यहाँ पे फार्मर्स को लिटरेट करना चाहिए, उन्हें बताना चाहिए, उन्हें न्यू न्यू प्रैक्टिसेस से इंट्रोड्यूस कराना चाहिए, लेकिन यहाँ नहीं कराया जाता। ये सारा काम एग्रीकल्चर सिस्टम का है। एक्चुअली एग्रीकल्चर सिस्टम की या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की ये ड्यूटी है कि जो भी नई प्रैक्टिस है वो कैनाल्स के हवाले से है या फिर वो ट्यूबवेल्स के हवाले से है, वो फार्मर्स को बताई जाए, लेकिन यहाँ नहीं बताते, जिसकी वजह से उनके पास इतना इन्फॉर्मेशन नहीं होती कि वो कैनाल सिस्टम को या उसके पानी को या ट्यूबवेल्स के पानी को अच्छी तरह से यूज़ कर सकें या फिर उन्हें कैसे रिमूव कराना है, उनकी ड्रेनेज कैसे करानी है कर सकें। फ्लड्स, जो फ्लड्स आते हैं उसकी वजह से भी क्या होती है, वाटर लॉगिंग होती है। Lack of proper drainage system, proper drainage system नहीं होता, उसकी वजह से भी वाटर लॉगिंग हो रही है पाकिस्तान के अंदर। Next is types of water logging. Severely waterlogged areas, less severely waterlogged areas. Severely waterlogged areas कौन से हैं? Areas having water table depth ranging from 0 to 0.5 meter is called severely waterlogged area. वो वाटर लॉग एरिया जिनकी वाटर टेबल की डेप्थ ज़ीरो से 1.5 मीटर तक है, उसे हम क्या कहते हैं, severely waterlogged areas. Less severely कौन से होते हैं? Areas having water table depth 1.5 to 3 m, मतलब इनकी 1.5 से 3 एम तक उनका वाटर टेबल होता है, उसको हम क्या कहते हैं, less severely waterlogged areas. Area having water depth जिनकी क्या होती है 1.5 से 3 एम तक। लाइक अगर ये वेजिटेटिव, ठीक है, ये सरफेस है जहाँ पे वेजिटेशन हो रही है, तो ज़ीरो से 1.5 एम तक ये है। अगर यहाँ तक पानी आया हुआ हो तो हम उसे क्या कहते हैं, सीवियरली वाटर लॉक्ड। और यहाँ से 1.3 से ये 3, और अगर यहाँ यहाँ तक पानी हो तो ऑब्वियसली वो लेस सीवियर है, मतलब कि इतना एरिया क्या है एरेशन के लिए बाकी है। और अगर यहाँ तक पानी आ जाएगा तो एरेशन ज़ीरो है, तो वो क्या है, severely water logged. The actual depth of water table when it starts affecting the yield of the crop adversely may vary over a wide range from 0 for rice to about 1.5 meters to the other crops. मतलब अगर ज़ीरो भी पॉइंट है, ज़ीरो पॉइंट में भी वाटर लॉगिंग हो चुकी है तो राइस के लिए ओके है, लेकिन डिफरेंट क्रॉप के लिए डिफरेंट लेवल होता है। ये आपके पास इस टेबल के अंदर बताया हुआ है। वीट का क्या है, कॉटन का क्या है, राइस का क्या है, शुगर केन का क्या है या फुडर क्रॉप का क्या है। मतलब फुडर क्रॉप में भी अगर ज़्यादा है तो इट्स ओके, कोई बात नहीं, चल जाता है। Zero point nine, zero point six, हर किसी का क्या है, डिफरेंट लेवल है। और ये लेवल आपने काउंट कैसे करना स्टार्ट करेंगे, ऑब्वियसली ज़ीरो से, zero, zero point one, zero point two, zero point three, four, five, zero point nine, फिर one. Okay, other types of water logging, water logging due to permanent submersion of land such as rivers, मतलब कि वो लैंड जो कि रिवर्स की वजह से या पॉन्ड्स की वजह से अंडर जो है वो सबमर्शन है, वहाँ भी हम क्या कर सकते हैं, कल्टीवेशन नहीं कर सकते, वो भी वाटर लॉग्ड है। Other types of water logging, water logging from periodical submersion such as coastal and estuarines. Uh, estuary is a partially enclosed coastal body of the brackish water which one or more rivers or stream following flowing into it. मतलब इसमें ऐसी यूस्ट्रीन इस चीज़ को कहते हैं जिसके अंदर डिफरेंट जो दरिया है ना वो गिरते हैं ना जिस एरिया के अंदर, उसको हम यूस्ट्रीन बोलते हैं। तो ये जो यूस्ट्रीन्स होती हैं या फिर बहुत से ऐसे एरियाज होते हैं जो कि परमानेंट वहाँ पे पानी नहीं रहता बल्कि सीजनल होता है, तो वो लैंड भी जो है वो एक्चुअली क्या होती है, वाटर लॉक्ड होती है, वो वाटर के अंडर होती है, उसमें भी हम कल्टीवेशन नहीं कर सकते। थर्ड वन इज़ है टेम्प्रेरी। बेटा यहाँ पॉइंट नहीं लिखा हुआ, फोर्थ से पहले जो थर्ड पॉइंट है ना वो थ्री कर लीजिएगा उसको। Temporary water logging by stagnation of water as result of heavy rainfall. Heavy rainfall हो जाती है, बहुत देर के लिए वहाँ पे पानी खड़ा रह जाता है, स्टेगनेंट वाटर बन जाता है, तो वाटर लॉगिंग हो जाती है। Fourth point is water logging by coming out of water table to the surface and swampy areas in the valleys are mostly caused by the phenomenon. जिस तरह अभी आप देखेंगे कि रेनफॉल हो रही है ना, तो जो हमारे घर हैं, हमारे घर घरों की ज़मीन ही बहुत ज़्यादा मॉइस्ट है, उसमें बहुत ज़्यादा नमी है, ठीक है। हालांकि देखिए ना पूरे कवर एरियाज़ होते हैं, पूरे बंद एरियाज़ होते हैं, लेकिन फिर भी जो ज़मीन है उसके अंदर क्या हो रही है, वाटर टेबल हाई हो रहा है, पानी क्या हो रहा है, ज़्यादा आ रहा है। तो ऑब्वियसली जो बाहर वाले एरियाज़ हैं, बाहर एरियाज़ हमारे ओपन फील्ड हैं, उनके अंदर लेवल उससे भी ज़्यादा हाई हो जाता है। Water logging from artificial irrigation of agriculture land in the polders, a piece of low lying and reclaimed from the sea या रिवर एरियाज, और जिन्हें सी या रिवर एरियाज से कैनाल बना के ना डायरेक्ट इरीगेट किया जाता है, जिन्हें अब मोस्टली लैंड्स को लोग क्या करते हैं कि जो रिवर है तो वहाँ से खाल से बना के पानी को इरीगेट करते हैं। तो वो एक प्रॉपर सिस्टम तो नहीं है ना, मेंटेन सिस्टम तो नहीं है, जिसकी वजह से क्या हो जाता है, वाटर लॉगिंग हो जाती है। Properties of water logged soil है, ये फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, ठीक है। इसमें क्या बताई हुई उन्होंने कि ऑक्सीजन डिप्लेशन होती है, ठीक है, ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं होती, कार्बन डाइऑक्साइड एक्यूमुलेशन होती है, कॉम्पैक्शन होती है, कॉम्पैक्ट सख्त सॉइल होती है, इंक्रीज्ड बीडी होती है, massive structure, lowering diffusion coefficient of gases.
बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर में क्या देखेंगे? एरोबिक एक्टिविटीज़ डिक्रीज क्योंकि एरेशन नहीं हो रही एनारोबिक एक्टिविटी ज़्यादा हो जाएगी। मिनरलाइजेशन होगी इमोबिलाइजेशन होगी। इमोबिलाइजेशन मतलब कि उसके अंदर जो मूवमेंट है वो नहीं होगी, जो कुछ मॉलिक्यूल्स हैं या कुछ सॉल्ट्स हैं वहाँ पे स्टिल होके रह जाएँगे। इलेक्ट्रोकेमिकल क्या होगी, उसकी सॉइल की पीएच क्या हो जाएगी इंक्रीज़ कर जाएगी। कंडक्ट कंडक्टेंस इंक्रीज़ हो जाएगी उसकी। बेटा पीएच सॉइल की इंक्रीज़ कर जाएगी, ये हम बात जो है ना वो पहले पढ़ चुके हैं बहुत डिटेल से सैलिनिटी के अंदर। जब सॉल्ट का कंटेंट ज़्यादा हो जाएगा आयन ज़्यादा हो जाएँगे हाइड्रोजन आयन ज़्यादा हो जाएँगे तो ऑब्वियसली पीएच ज़्यादा या कम हो जाएगी। Decrease redox potential redox potential उसका मतलब ऑक्सीडेशन रिडक्शन पोटेंशियल भी डिक्रीज़ हो जाएगा। केमिकल उसका नेचर देखें तो सॉइल रिडक्शन माइक्रोन्यूट्रिएंट्स टॉक्सिसिटी हो जाएगी वहाँ पे। Problems due to water logging it create anaerobic condition in soil for which microbial activities hampered. ठीक है एनारोबिक कंडीशन होती है इसकी वजह से क्या होता है माइक्रोबियल एक्टिविटीज़ हो जाती हैं। Availability of nutrients element in soil is reduced and leaching loss is higher. Elements reduce हो जाएँगे और लीचिंग लॉस भी उसका हायर हो जाएगा। कि बहुत से एलिमेंट हैं वो क्या हो रहे हैं लीच डाउन हो रहे हैं, लेकिन प्लांट को अवेलेबल नहीं हो रहे। इंक्रीज पीएच हो जाएगा, ठीक है ड्राई एरियाज़ के अंदर सैलिनिटी ज़्यादा हो जाएगी एल्कलिनिटी ज़्यादा हो जाएगी। जो पोल्यूटेड सॉइल वाटर है वो फेवर करेगी एक्सेसिव वीड को ग्रो करने में, ठीक है। मतलब प्लांट के लिए फेवरेबल नहीं है, लेकिन जो एक्सेसिव वीड है वो ग्रो कर रही है। अब एक्सेसिव वीड वहाँ पे ग्रो कर रही है तो प्लांट को मिलने वाले न्यूट्रिशन भी वो लेती जा रही है। प्लांट को तो पहले ही कुछ अवेलेबल नहीं है, तो चीज़ें उसको अवेलेबल है वो भी वीड को मिल रही हैं, प्लांट को नहीं मिल रही।